Hello boys and girls, तैयारी जोर शोर से चल रहा है। Three mistakes that you have to avoid to score very good marks and pass in one attempt. I am just going to make one short minute video for you guys, और ये तीन मिस्टेक आपको अवॉइड करना ही होगा, चाहे जो हो जाए, ठीक है। पॉजिटिविटी आप तक आए, वीडियो को लाइक ठोक डालो और अब सुन लो भाई तीन मिस्टेक जो आपको अवॉइड करना है। सबसे पहले, सबसे पहला मिस्टेक है कि ना आप लोग को ऐसा लग रहा होगा कि पढ़े जा रहे पढ़े जा रहे हैं, हे भगवान वो वाला क्वेश्चन जो है ना आ, वो उसमें मेरा कंसेप्ट नहीं आ रहा है यार, ये वाला क्वेश्चन कैसे होगा, हे भगवान कोई तो बता दो। चलो यार एक बार ना टीचर का रिकॉर्डिंग है मेरे पास, उसको चला करके देख लेते हैं, वो वाला क्वेश्चन जो है वहां से कर लेते हैं। ऐसा बिल्कुल मत करना। जो टॉपिक आपका पहले का छोड़ा हुआ है, जो कंसेप्ट आपका पहले का छोड़ा हुआ है, आप एग्जाम के दो तीन दिन पहले या एग्जाम के एक दिन पहले आप उस कंसेप्ट को मत उठाइए, आपके पेपर में आएगा ही नहीं वो, चिंता मत करिए। सर शुरुआत में तो जब जो आप चालू किए थे बोलते थे आएगा, ठीक है, जो छोड़ोगे वही आएगा, लेकिन भाई अब एग्जाम का एक दो दिन पहले ना अगर तुम कोई कंसेप्ट छोड़ रखे हो और उसमें तुम अपना समय बर्बाद करते हो तो निन्यानवे परसेंट कंसेप्ट जो है ना, जो तुमको ऑलरेडी अच्छे से आता है बट रिवाइज नहीं करोगे तो वो खराब हो जाएगा। So do not pick up any new concept. ये मिस्टेक मत करना कि नए नए कंसेप्ट के पीछे भाग रहे हो, ठीक है। कोई नया कंसेप्ट आपको नहीं उठाना है गाइस, कोई नया कंसेप्ट आपको नहीं उठाना है। और क्या हुआ भाई, आप समझो आप एक स्टूडेंट हो, आप टीचर नहीं हो, ठीक है, आप टीचर नहीं हो, आप एक स्टूडेंट हो। अगर आपको सारे चैप्टर्स नहीं भी आ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, icai चॉइस देता है, पेपर आपको हंड्रेड मार्क्स का अटेम्प्ट करना है, बट क्वेश्चन पेपर आता है हंड्रेड मार्क्स का थोड़ी ना, एक सौ बीस एक सौ पच्चीस नंबर का आता है, पच्चीस नंबर का आराम से जो है आप चॉइस में उसको निकाल सकते हो। तो ये गलती मत करना, जिसमें स्टक हो रहे हो हटाओ उसको, हटाओ, आगे पढ़ो यार, बहुत कुछ है पढ़ने को, ठीक है। दूसरा बात, तो पहला बात क्लियर हो गया हम लोग को कि जहां स्टक होंगे वो टॉपिक वो कंसेप्ट जो है आप स्किप करते चलिए, लास्ट में अगर समय बचेगा तो उस पर आ जाएंगे, लेकिन अभी भाई बहुत कुछ है पढ़ने को, उसमें आगे बढ़ते चलो, ठीक है, जबरदस्ती का अपने आप को फंसाओ मत। दूसरा कंसेप्ट ये है कि भाई आप P Y Q, R T P, M T P एक बार पक्का से देख करके जाइएगा, ठीक है, जितना हो सके P Y Q, R T P, M T P पक्का से देख करके जाइएगा, वहां से जो है हाई प्रोबेबिलिटी रहता है उसी प्रकार का क्वेश्चन रिपीट होता है। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, स्टॉप फीलिंग नर्वस यार, it's okay, it's just another exam. तुम अकेले नहीं दे रहे हो भाई, हम लोग भी दिए थे, आगे भी लोग देंगे, तुम कोई अनोखे नहीं हो, ठीक है। अपने आप को बहुत स्पेशल मत समझो कि तुम्हारे ऊपर ही सब कुछ ये बीत रहा है, कुछ नहीं बीत रहा है। एंजॉय करो एग्जाम्स को, अपना बेस्ट दो, ठीक है। एग्जाम फियर के बारे में मत सोचो, I know it's easier said than done, but यही तुमको जो है ना सक्सेस और ट्रायम्फ करवाएगा। स्टॉप फीलिंग नर्वस, पॉजिटिव रहो, तुम्हारे साथ अच्छा ही होगा। Just give your best, whatever time you have, just give your best and leave the rest. मत अपने आप को गिल्टी फील कराओ कि पहले पढ़ लेते तो क्या होता। अरे भाड़ में गया यार, अभी जो तुम्हारे पास समय है ना वो भी काफी है, ठीक है, उसमें भी तुम आराम से निकाल सकते हो, समय वेस्ट मत करो। Stop feeling nervous and just give your best and leave the rest. All the very best. I hope आप लोग का एग्जाम बहुत बढ़िया रहेगा। All the best.